chelsea फर्स्ट फ़ेज़ में फाइव टू थ्री फॉर्मेशन में थी। chelsea फर्स्ट फ़ेज़ में फ्रंट थ्री के साथ प्रेस कर रही थी, लेकिन chelsea के फ्रंट थ्री डेडिकेटली प्रेस नहीं कर रहे थे liverpool के सेंटर बैक्स को। सो liverpool बिल्डअप फ़ेज़ में इजीली गेम बिल्ड कर रही थी। chelsea के फ्रंट थ्री liverpool के सेंटर बैक्स को हाई प्रेस करना छोड़कर सीट बैक करके डिफेंड कर रहे थे। chelsea के फ्रंट थ्री स्प्लिट थे, बट उतने भी स्प्लिट नहीं थे कि वो जब liverpool के फुल बैक्स वाइड जोन में बॉल लेके प्रोग्रेशन कर रहे थे तब उनको रोक पाए। सो liverpool के full backs easily wide zone से बॉल कैरी करके आगे जा रहे थे। liverpool बिल्डअप फ़ेज़ में फोर थ्री थ्री फॉर्मेशन में थी। liverpool यूज़ कर रही थी सिंगल पिवट जो था हेंडरसन। नेबी केता हाई पुश कर रहा था between the line as a number eight and Thiago Alcantara spare outlet था deep wide zone inside channel में। जब थियागो अल्कांतारा डीप होता था तब हेंडरसन की पोजिशनिंग हाई होती थी। थियागो अल्कांतारा के वाइड जोन इनसाइड चैनल में होने से liverpool ओवरलोड कर रही थी left hand side. Mane already number ten के रोल में था एंड वो सेंटर से वाइड रिप हो रहा था। सो chelsea वाइड जोन में फोर वर्सेस टू या फिर फोर वर्सेस टू डाउन थी। थियागो अल्कांतारा के वाइड रिप होने से फुलबैक्स के पास लाइसेंस था हाई पुश करने का। chelsea की मिडफील्ड दो प्लेयर्स की थी, कोवाचिच और Jorginho on the paper. Kovacic और जोर्जिनियो के ज़्यादातर सेंटर रहने से फुलबैक्स इजीली बॉल कैरी करके आगे जा रहे थे। सो chelsea की मिडफील्ड इजीली बाईपास हो रही थी। माने फॉल्स नाइन था एंड वो वेट कर रहा था between the line left half space में। प्रोग्रेसिव फुलबैक्स को रोकने के लिए chelsea का विंग बैक फोर्स हो रहा था कमिट होने के लिए एंड now Chelsea का wing back out of position था। माने लेफ्ट हाफ स्पेस में था एंड वो होल्ड कर रहा था राइट वाइड बैक को। Luis Diaz high and wide operate कर रहा था। विंग बैक के आउट ऑफ पोजीशन होने से विंग बैक विंग बैक के पीछे स्पेस बन रही थी लुइस डियाज के लिए। इस तरह का सीनरियो बहुत बार हुआ था लुइस डियाज के लिए, लेकिन लुइस डियाज कन्वर्ट नहीं कर पाया था गोल में। liverpool मिडफील्ड में chelsea को आउट प्ले कर रही थी। हेंडरसन सेंट्रल पिवोट था and Thiago as a spare wide pivot. Naby Keita attacking midfield में और Mane as a false nine. एक तरह से liverpool ने मिडफील्ड को रेक्टेंगल शेप में बना दिया था। liverpool के लिए मिडफील्ड की दो हॉरिजॉन्टल लाइन थी, थियागो और हेंडरसन की थर्ड लाइन एंड माने और नेबी केता की second line. Chelsea on the paper दो मिडफील्डर के साथ खेल रही थी, सो chelsea मिडफील्ड में फोर वर्सेस टू डाउन थी। जब chelsea की मिडफील्ड हाई प्रेस कर रही थी हेंडरसन और थियागो को, तब माने और नेबी केता फ्री थे बॉल रिसीव करने के लिए, और जब कोवाचिच और जोर्जिनियो डीप ऑपरेट कर रहे थे तब हेंडरसन और थियागो फ्री थे डीप ऑन दी पिच. ज़्यादातर chelsea की मिडफील्ड डीप ऑपरेट कर रही थी। माने फॉल्स नाइन था एंड वो दोनों मिडफील्डर के बीच में मिडफील्ड में ड्रॉप इन करके बॉल रिसीव कर रहा था एंड वो लिंकअप प्ले कर रहा था हेंडरसन के साथ। जब माने ड्रॉप इन कर रहा था तब दोनों मिडफील्डर्स माने पे कमिट हो रहे थे एंड liverpool की मिडफील्ड और डिफेंस के बीच में स्पेस मिल रही थी। नेबी केता अटैकिंग मिडफील्ड में था एंड वो रेडी था इस तरह के चांसेस को शिद्दत से लेने के लिए। एक और एलिमेंट था लिंकअप प्ले में माने और हेंडरसन के बीच में। जब माने हेंडरसन को लेअप दे रहा था तब हेंडरसन फर्स्ट टाइम पास निकल रहा था विंगर्स के लिए। chelsea के विंग बैक के हाई रहने से डियाज के लिए स्पेस बन रही थी फ्लैंक्स पे। chelsea के फ्रंट मैन डेडिकेटली प्रेस नहीं कर रहे थे liverpool के सेंटर बैक्स को, सो liverpool के सेंटर बैक्स अंडर प्रेशर नहीं आ रहे थे। सो कभी कभार ट्रेंट मिडफील्ड में इन्वर्ट होकर खेल रहा था एंड स्पेयर आउटलेट मिडफील्डर बन रहा था।
अब बात करते हैं chelsea के पास बॉल पोजीशन होती थी तब chelsea किस तरह से गेम बिल्डअप प्ले कर रही थी। chelsea फर्स्ट फेज में थ्री फोर थ्री फॉर्मेशन में थी एंड बैक थ्री में गेम बिल्ड कर रही थी। chelsea के बैक थ्री स्प्लिट थे एंड ऑल्सो liverpool के फ्रंट थ्री स्प्लिट होकर प्रेस कर रहे थे liverpool chelsea के सेंटर बैक को man to man. So Chelsea force हो रही थी गोल किक से लॉन्ग बॉल खेलने के लिए। chelsea यूज़ कर रही थी डबल पियर्स जो थे कोवाचिच और जोर्जिनियो। हेंडरसन और नेबी केता हाई प्रेस कर रहे थे, सो कोवाचिच और जोर्जिनियो ऑलवेज अंडर प्रेशर थे और वो बॉल रिसीव नहीं कर पा रहे थे। liverpool हाई प्रेस कर रही थी, उनके फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन के बीच में बहुत ही कम वर्टिकल डेप्थ थी। कोवाचिच और जोर्जिनियो बॉल रिसीव करके टर्न भी नहीं कर पा रहे थे। सो chelsea के पास पॉसिबल एक ही पासिंग रूट था, aerial balls and Mendy goal kick से टारगेट कर रहा था chelsea के विंग बैक को। लेकिन सेकंड हाफ में chelsea शुरू के 10 मिनटों में गेम डोमिनेट कर रही थी क्योंकि थॉमस टुचल ने बिल्डअप फेज में एक एक्स्ट्रा मैन खड़ा कर दिया था। सेकंड हाफ में chelsea बैक फोर में गेम बिल्ड कर रही थी, right wing back as a right back and left right back as a left back खेल रहा था। सो liverpool फर्स्ट फेज में थ्री वर्सेस फोर डाउन थी एंड उनको प्रेस करने में दिक्कत हो रही थी। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। आपका अपना डेनी यूरोप की टॉप फाइव लीग के टैक्टिक्स आपको देता रहेगा। थैंक यू वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए।